नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं go to online. तो बहुत सारे भाई कमेंट करते थे कि Bina ATM के upi pin कैसे बनाएं। तो काफ़ी दिन इंतज़ार करने के बाद में ये फीचर आ चुका है। अगर आपके पास में ATM card नहीं है फिर भी आप अपना upi pin बना सकते हो Aadhar Card की मदद से। तो इस video में यही बताने वाला हूं कि Aadhar Card की मदद से आप upi pin कैसे बना सकते हो। तो video शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो video के नीचे आपको लाल रंग में सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको दबा करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें ताकि इसी तरह की जानकारियाँ आपको भविष्य में मिलती रहें। तो देखिए, अगर आप Aadhar Card की मदद से upi pin बनाना चाहते हैं तो उसके लिए दो टर्म कंडीशन है। पहली कंडीशन तो ये है कि आपका आधार कार्ड आपके बैंक के साथ में लिंक होना चाहिए और दूसरा, जो मोबाइल नंबर आपके बैंक के साथ लिंक है वही मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड के साथ लिंक होना चाहिए। ठीक है, तो आप बड़ी आसानी से Aadhar Card से upi pin बना सकते हो, क्योंकि आपको पता है एक बार किसी भी ऐप से आपने upi pin सेट कर लिया तो ये वही upi pin आपका हर ऐप में काम करेगा। तो कैसे सेट करना है उसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर। तो सबसे पहले आपको अपना प्ले स्टोर ओपन करना है और प्ले स्टोर से आपको Bheem U P I app download कर लेना है, क्योंकि आधार से upi pin Bheem में ही आपको मिलेगा और इसके बाद में आप कोई भी ऐप चला सकते हो like Google pay, PhonePe, Paytm, Amazon pay, कुछ भी आप चला सकते हो, लेकिन आपको upi pin Bheem में ही बनाना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर भीम को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद में सबसे पहले यहाँ पर आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पर अपनी जो लैंग्वेज है वो सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर मैंने इंग्लिश सेलेक्ट कर ली है। इसके बाद में आपको नीचे प्रोसीड का बटन मिलेगा, प्रोसीड पर आपको क्लिक कर देना है और परमिशंस जितनी मांगे सबको आप अलाउ कर दीजिए। तो यहाँ पर मैं अलाउ कर देता हूँ सारी परमिशंस को। अलाउ करने के बाद में फिर यहाँ पर आपसे सिम सेलेक्ट करने को बोला जाएगा। तो जो सिम आपका बैंक के साथ में लिंक है वो सिम यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। तो मैंने सिम सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद में प्रोसीड कर देना है। प्रोसीड करने के बाद में आपके सिम से एक मैसेज जाएगा जो आपकी डिवाइस को वेरीफाई करेगा। इसके बाद में आपको चार अंक का पासकोड सेट कर लेना है। जो भी आपको अच्छा लगे तो यहाँ पर आप चार अंक का पासकोड मैं यहाँ पर सेट कर देता हूँ। सेट करने के बाद में आपको नीचे राइट पर क्लिक कर देना है और राइट पर क्लिक करने के बाद में और आपके सामने जो है बैंकों की लिस्ट आ जाएगी। तो जो भी बैंक है आपका इस लिस्ट से आप सिलेक्ट कर लीजिए। आप चाहो तो ऊपर सर्च बार में टाइप करके भी अपना बैंक सर्च कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ पी यू एन यानी पंजाब नेशनल बैंक, तो यहाँ पर आ चुका है। तो जैसे मैं पंजाब नेशनल बैंक पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद में आप वेट करेंगे और यहाँ पर आपका अकाउंट शो हो जाएगा और अकाउंट शो होने के बाद में आपको राइट पर क्लिक कर देना है।
राइट पर क्लिक करने के बाद में थोड़ा वेट करेंगे और यहाँ पर आपका बैंक अकाउंट लिंक हो जाएगा। लिंक होने के बाद में आपको क्या करना है, अब देखिए आपको अपने जो बैंक के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में अब यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आपको नज़र आ जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन नज़र आ रहा है चेंज यूपीआई पिन और ऊपर एक ऑप्शन नज़र आ रहा है फॉरगेट यूपीआई पिन। तो आप इनमें से किसी पर भी क्लिक करके आधार से यूपीआई पिन सेट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर करता हूँ चेंज यूपीआई पर क्लिक और मैं आपको आधार से यूपीआई पिन सेट करके बता देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर यूपीआई पिन सेट करने के दो ऑप्शन नज़र आ रहे हैं, डेबिट कार्ड और आधार कार्ड। तो हम यहाँ पर आधार कार्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर ये कह रहा है कि आपके आधार में और बैंक में सेम मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, तभी आप आधार से यूपीआई पिन सेट कर सकते हो। तो हमारा सेम मोबाइल नंबर ही लिंक है और यहाँ पर नीचे हम प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक कर देते हैं और इससे आगे प्रोसेस हम बताते हैं आपको क्या है। तो इसके बाद में आपको सारी टर्म कंडीशन दिखाई जाएंगी, तो इनको एक्सेप्ट कर लेना है। एक्सेप्ट करने के बाद में अब थोड़ा प्रोसेस होगा। अब देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, आधार कार्ड के फर्स्ट वाले छः अंक आपको डालने हैं, क्योंकि लास्ट वाले यहाँ पर ऑलरेडी पड़े हुए हैं, तो आपको फर्स्ट वाले छः अंक डालने हैं। तो मैं यहाँ पर फर्स्ट वाले छः अंक डाल देता हूँ। डालने के बाद में अब आपको क्या करना है, छः अंक डालने के बाद में आगे प्रोसीड करना है। इसके बाद में आपके Aadhaar card link mobile number पर एक ओ टी पी आएगा जो आपको यहाँ पर डाल देना है और राइट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में फिर से आपको बैंक की तरफ से ओ टी पी आएगा चार अंक का, वो भी आपको यहाँ पर डाल देना है, चार का या छः का भी हो सकता है किसी बैंक का। तो राइट पर क्लिक करने के बाद में अब देखिए यहाँ पर सेट यूपीआई पिन का ऑप्शन मिल रहा है, तो यहाँ पर आपको छः अंक का यूपीआई पिन सेट कर लेना है। तो मैं यहाँ पर यूपीआई पिन सेट कर दिया है। सेट करने के बाद में आपको फिर से यूपीआई पिन कंफर्म कर देना है, तो मैं यहाँ पर कंफर्म कर देता हूँ और राइट पर क्लिक कर देता हूँ। राइट पर क्लिक करने के बाद में अब देखिए यहाँ पर आपका प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है और देखिए हमारा फाइनली यूपीआई पिन क्रिएट हो चुका है। अब आपकी मर्जी हो वह ऐप यूज़ कर सकते हो। video पसंद आए हो तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। Thank you.